दोस्तों, आज की हेयर प्रॉब्लम सीरीज में बात freezy hair की। फ्रीजी हेयर यानी वो बाल जो अलग से लगते हैं, जो फ्रीज हो जाते हैं, यानी जो बाल रूटीन के बालों के साथ ना मिलकर खड़े हो जाते हैं और अलग दिखते हैं। ये वेवी भी हो सकते हैं, स्ट्रेट भी हो सकते हैं। फ्रीजी बालों के बारे में बहुत सारी बातें कही जाती हैं। कुछ लोग छोटे बालों को, अलग दिखने वाले बालों को फ्रीजी कहते हैं। कुछ लोग कर्ली या वेवी बालों को फ्रीजी कहते हैं। अलग-अलग कल्चर में फ्रीजीनेस होना अच्छा या बुरा दोनों माने जा सकते हैं। आज हम जानेंगे वो तीन कारण जिनसे बाल फ्रीजी होते हैं। बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में। दोस्तों, बाल फ्रीजी होने के तीन मुख्य कारण होते हैं। सबसे पहला कारण हेरिडिटरी। जब वंशानुगत कारणों से, जब हमारे गुणसूत्रों के कारणों से जो जीन्स हमें मिलते हैं उनके हिसाब से बाल कर्ल होते हैं, वेवी होते हैं, घुंघराले होते हैं, तो उन्हें हम फ्रीजी बाल कह देते हैं। और कई बार जब ये फ्रीजी बाल और ज़्यादा उलझ जाते हैं तब ये इस तरह से नज़र आते हैं और अलग से हमें इनका पैटर्न नज़र आता है जो दूसरे बालों के साथ अलाइन नहीं करते और फ्रीजी जैसी संख्या को प्रतिपादित करते हैं। दोस्तों, ये फ्रीजी हेयर बहुत सारे कल्चर में अच्छे माने जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर फ्रीजी हेयर का मतलब डैमेज्ड हेयर को लेकर कहा जाता है, यानी फ्रीजी बाल को ज़्यादातर अच्छा नहीं माना जाता। फ्रीजी बालों का दूसरा कारण होता है डैमेज्ड हेयर। दोस्तों, बाल बहुत सारे कारणों से डैमेज हो सकते हैं। वैसे तो हमारा बाल टेक्निकली अगर वैज्ञानिक दृष्टि से भी बात करें तो डेड माना जाता है, क्योंकि बाल जब अपना स्किन छोड़ देता है तो वो मर जाता है। लेकिन यहाँ पर डैमेज्ड बाल वो है जिसका क्यूटिकल खराब हो गया हो, जिसकी कॉर्टेक्स फूल गई हो, वो फ्रीजी नजर आना शुरू हो जाए। दोस्तों, जब हम ओवर कॉम्बिंग करते हैं या गलत कॉम्बिंग करते हैं, ज़्यादा ब्रशिंग करते हैं, तब भी हमारे बाल डैमेज हो जाते हैं, अलग-अलग से उठे उठे और फैले फैले दिखते हैं। उसके अलावा ज़्यादा ब्लो ड्रायर करने से, ज़्यादा हीट अप्लाई करने से हमारे बाल ख़राब हो जाते हैं। इसके अलावा बहुत सारे अलग-अलग केमिकल्स यूज़ करने से, बालों को बार-बार स्ट्रेटनिंग कराने से, रिबॉन्डिंग कराने से, कर्लिंग करने से, प्रेसिंग करने से भी बाल डैमेज हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं। यदि आप बाल चाहते हैं आपके फ्रिजी ना हो, अच्छे रहें, तो आपको इस तरह की चीज़ों से बचना चाहिए। और तीसरा बड़ा कारण होता है बाल फ्रिजी होने का, वो है Humidity. जब ह्यूमिड वातावरण होता है, जब नमी का एनवायरनमेंट होता है, तब भी हमारे बाल फ्रीजी हो जाते हैं। ऐसा इसलिए होता है कि जो बाल की बीच वाली लेयर होती है कोर्टेक्स, वो फूल जाती है क्योंकि उसमें प्रोटीन होता है। होता यह है कि मॉइस्चर क्यूटिकल को पार कर जाता है और कोर्टेक्स तक पहुंच जाता है, क्योंकि कोर्टेक्स प्रोटीन से बनी होती है और प्रोटीन पानी के मिलने से फूल जाता है, तो हमारे बाल फ्रीजी नजर आते हैं। यदि आप फ्रीजी बालों से बचना चाहते हैं तो ज़्यादा ह्यूमिड या नमी वाले वातावरण से आपको बचना होगा। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हमने जाना कि फ्रीजी बाल क्या होते हैं और इनके तीन मुख्य कारण क्या होते हैं। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियोस और ये सीरीज अच्छी लग रही होंगी। यदि आपको लगता है ये औरों के भी काम आ सकती हैं तो इसे शेयर करना ना भूलें, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब अवश्य करें, क्योंकि बालों को लेकर हर वो बात जिसे आप जानना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर मिलेगी। नमस्कार।